आप देख रहे हैं Bhbc News.
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ शिखा कौशिक। सेना संबंधी खुफिया सूचनाएं देने के आरोप में ATS ने Uttar Pradesh के हापुड़ जिले के बहादुरगढ़ थाना क्षेत्र के गांव बिहुनी निवासी एक पूर्व सैनिक Saurabh Sharma को गिरफ्तार किया है। आरोप है कि खुफिया सूचनाएं देने की एवज में पूर्व सैनिक के खातों में Pakistan हैंडलर के माध्यम से धनराशि भेजी गई है। पूर्व सैनिक मई 2020 में बीमारी के कारण नौकरी छोड़कर घर आ गया था। टीम ने गिरफ्तारी लखनऊ से दिखाई है, जबकि परिजन के अनुसार टीम के सदस्य पूछताछ के बहाने उसे मेरठ बुलाकर ले गए, जहां उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। उसके खिलाफ लखनऊ में संबंधित धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। Saurabh Sharma के पिता की मौत करीब 20 साल पहले हो चुकी थी। इसके बाद उसकी माता मधु शर्मा ने जमीन बेचकर किसी तरह अपने बेटे को सेना में भर्ती कराया। सौरभ तीन भाइयों में से बीच का है। उसके दादा दरोगा थे। इन्हीं की प्रेरणा से वो फौजी बना था। बिहुनी निवासी स्वर्गीय ओमदत्त शर्मा के तीन बेटों में Saurabh Sharma बीच का है। परिवार के पास किसी समय गांव से सटी नौ बीघा जमीन थी। वर्ष 2013 में सौरभ भारतीय सेना में भर्ती हुआ। इस दौरान उसकी मां ने बेटे को काबिल बनाने के लिए वो जमीन भी बेच दी। सेना में करीब सात साल नौकरी करने के बाद सौरभ वीआरएस लेकर गांव लौट आया। बताया गया है कि वह किडनी की बीमारी से पीड़ित था। गांव वालों को कतई यकीन नहीं था कि सौरभ इस तरह की वारदात से जुड़ा होगा। पूरा गांव ही उनका मान सम्मान करता था और सौरभ का परिवार भी सभी को सम्मान देता था। लेकिन Pakistan के लिए जासूसी करने का धब्बा लगने से पूरा परिवार शर्मसार हो गया था। हालांकि उसकी मां मधु का कहना है कि उनका बेटा निर्दोष है, वह किसी तरह की घटना में संलिप्त नहीं है। पैसों के लालच में देशभक्ति भूल गया सौरभ। चंद पैसों के लालच ने पूर्व सैनिक सौरभ पर बड़ा दाग लगा दिया है। उसके गांव के लोग भी अचरज में हैं। देश सेवा के लिए सेना में भर्ती हुआ जवान कैसे देश विरोधी गतिविधियों में शामिल हो गया? गांव वाले इस पर चर्चा कर रहे हैं। सख्ती से पूछताछ में कबूलते हुए बताया कि वह सेना की नौकरी छोड़ने के बाद सेना से जुड़ी गोपनीय जानकारी Pakistan की खुफिया एजेंसी समेत अन्य देशों में भेजता है। इसके अलावा सौरभ ने पूछताछ में बताया कि वह व्हाट्सएप के जरिए पैसों के लालच में महिला को जानकारी उपलब्ध कराता था, जिससे क्षेत्र में सौरभ के लिए तरह-तरह की चर्चा बनी रही है। ग्रामीणों का कहना है कि उसकी गतिविधियों से उन्हें कभी ऐसा कुछ महसूस नहीं हुआ, लेकिन गांव के लोग ये जानकारी मिलने से आहत हैं। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC News channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
आप देख रहे हैं Bhbc News.